आज की वीडियो में सीखने वाले हैं अस्तर के सूट की कटिंग। दोस्तों, इस वीडियो के लास्ट तक आपको समझा देंगे कि आपको अस्तर वाले सूट की कटिंग करनी कैसे चाहिए और होती कैसे है। अगर आपको आता है फिर भी मैं बता दूंगा, जॉर्जेट कपड़ा हो, शिफॉन हो या ब्रोकेड हो, कुछ भी हो, कपड़ा भगता है या छूटता है या नहीं बैठता वो भी बात मैं आपको बताऊंगा आपको करना क्या होगा, ठीक है। बस इस वीडियो को पूरा जरूर देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। यहाँ पे पूरा डिटेल में बताने वाले हैं कि आपको अस्तर वाले सूट को रखना कैसे है, करना कैसे है, कटिंग कैसे करना, प्रॉपर तरीके से जो ये वीडियो है वो आपके लिए है, ठीक है। चलिए अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे हमारे पास ऑर्गेंजा का बिल्कुल हल्का वाला कपड़ा है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसको बिछा रखा है मान लो, ठीक है। अब आपको क्या करना होगा, सबसे पहले अपने उसी कपड़े को, जिस कपड़े को आप कटिंग करना चाहते हैं, अच्छी तरीके से प्रेस करना है। उसके बाद उसको पिनिंग करना है, ठीक है। पिनिंग करने के बाद अस्तर को आपको पहले कटिंग कर लेना है। दोस्तों जिस तरह से मैंने यहाँ पे अस्तर को पहले कटिंग किया है, उसी तरीके से आपको अस्तर को जो है पहले कटिंग कर लेना है। जब आप अस्तर पहले कटिंग कर लेंगे तो आपका अस्तर जो है मोटा है, ठीक है। आपका अस्तर तो टेढ़ा मेढ़ा नहीं जाएगा क्योंकि आपका अस्तर तो सख्त है, है ना। उसके बाद आपका कपड़ा भगता है, ठीक है। तो उसके ऊपर जिस तरह से मैंने पटरी रखा है अभी, उस तरह से आपको उसके ऊपर पटरी रख करके कटिंग करना है, ठीक है। ये वीडियो बिगनर्स के लिए है, जो लोग नए हैं, जो लोग नए सिलाई सीखना चाहते हैं, मान लो उनके पास घर में कटिंग करने की जगह नहीं है या कटिंग नहीं कर सकते, तो उनके लिए ये वीडियो है। जिनको आता है भाई उनके लिए वीडियो नहीं है। जो लोग न्यू हैं, जो लोग नए लोग सीखना चाहते हैं, उनके लिए ये वीडियो है। इस वीडियो को पूरा जरूर देख लीजिएगा, आपको अच्छी तरीके से जो है यहाँ पे अस्तर वाले सूट कटिंग का करने का तरीका जो है पता चल जाएगा। अब क्या है देखिए, यहाँ पे हमने क्या किया है, पहले हमने अस्तर को कटिंग कर रखा है, ठीक है। बस सिर्फ क्या है, कपड़े को हमें संभालना है। कपड़ा आपका एक सूत भी, एक इंच भी हिलना नहीं चाहिए। आप घूम जाओ पर कपड़ा ना घूमे, तभी आप उसमें मास्टर कहलाओगे, तभी आप उस पीस को काट पाओगे, ठीक है। नहीं तो कपड़ा आपका इधर से उधर चला जाएगा। अब यहाँ पे हमारा फ्रंट पल्ला जो है कटिंग हो चुका है, पिन को हमने निकाल लिया है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे ये देखिए हमारा जो बैक पल्ला है, इस बैक पल्ले को बिछाएंगे, उसके बाद इसको भी सेम प्रोसेस से कटिंग करेंगे और इसके बाद भी जो है बाजू की कटिंग अभी बाकी है, तो बाजू का भी कटिंग करेंगे तरीके से और आपको अच्छी तरीके से बताएंगे भी कि आपको किस तरीके से ऑर्गेंजा पीस को कटिंग करना चाहिए, ठीक है। क्या होता है, बहुत लोग नए हैं जिनको इस कपड़े को संभालना ही नहीं आता, इनका तार ही नहीं पता है। तो आप बिछा इस तरह रहे, तार आपका दूस-, दूसरी साइड जा रहा है, ठीक है। सेम प्रोसेस आपको भी करना है जिस तरह से मैंने बिछा रखा है, ठीक है। यहाँ पे हमने अपने कपड़े को अच्छी तरीके से पहले नीचे बिछा लिया है, उसके ऊपर से जो है हमारा अस्तर का कपड़ा हमने बिछा करके रख दिया है। अब इसको हम यहाँ पे सेटिंग कर रहे हैं, आपको भी इसी तरीके से सेटिंग अच्छी तरीके से कर लेना है। उसके बाद कैंची को लगाना है, ठीक है। पहले कैंची मत लगा देना, पहले आपको समझना है और अच्छी तरीके से यहाँ पे सेटिंग करना है, उसके बाद ही जो है आपको कटिंग करना है, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पे ये भी पीस हमारा लगभग जो है कटिंग हो चुका। तो यहाँ पे एक ही ध्यान रखिएगा, जब भी आप अस्तर कटिंग करेंगे तो अस्तर को भी अच्छे तरीके से प्रेस कर लेंगे, ठीक है। और पीस को भी आपको अच्छे तरीके से प्रेस करना है, उसके बाद ही कटिंग करना है। चलिए यहाँ पे देखिए हमारा ये पीस दोनों तो फ्रंट और बैक कटिंग हो चुका है। अब हम आपको दिखाते हैं बाजू कटिंग करने के लिए। मान लो दोनों पीस कटिंग करने के बाद आपके पास कुछ कपड़ा साइड से जो बचता है उसमें आपका कपड़ा जो होता है कम होता है, मान लो, ठीक है। तो जो कपड़ा कम होता है तो उसको आपको किस तरीके से कटिंग करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे हमने बैक भी कटिंग कर लिया और फ्रंट भी कटिंग कर लिया, ठीक है। उसके बावजूद भी कपड़ा हमारे पास इतना बचा है। यहाँ पे हमें थ्री फोर्थ बाजू बनाना है पंद्रह इंच का, और मैं आपको दिखाता हूँ बाजू बनेगा कैसे, क्योंकि यहाँ पे तो कपड़ा कम दिख रहा है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, यहाँ पे दोस्तों हमारा पंखा भी चल रहा है क्योंकि यहाँ पे जो है गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, ठीक है। तो कोई बात नहीं है। चलिए आपको अपना पंखा बंद करके कटिंग करना पड़ेगा, क्योंकि जब मेरे से नहीं संभल रहा तो आपसे कैसे संभल जाएगा पीस, ठीक है। तो आपको भी थोड़ा ध्यान से कटिंग करना है और पंखे को आप जरूर थोड़ा सा बंद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब इसको हमने इस तरीके से यहाँ पे कर लिया है, ठीक है। अब इसको हम यहाँ पे मारेंगे प्रेस इसके तरीके से, अच्छे तरीके से, ताकि ये रुक जाए, ठीक है। अब ये अच्छे तरीके से यहाँ पे बैठ चुका है। अभी क्या करना है, यहाँ पे यहाँ पे हमें लगाना है यहाँ पे मतलब निशान, क्योंकि इसमें लगेगी हमारी पट्टी। तो आपको जो पट्टी लगानी है तो यहाँ पे आपको ग्यारह इंची मोहरी भी रखनी है, ठीक है। अब ग्यारह इंची मोहरी रखनी है तो यहाँ पे डोला हमारा है साढ़े पंद्रह इंची, ठीक है। तो अब देखिए ये कपड़ा बहुत ही हल्का है, कपड़ा मेरा फिसल रहा है, भग रहा है, तो कोई बात नहीं, इस पर हम रख देंगे पटरी और फेंटी, ठीक है। चलिए अब इसकी लंबाई हम नापेंगे, अपना जो हमारी लंबाई है पंद्रह इंची, तो पंद्रह इंच पे हम निशान लगाएंगे यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है। अब पंद्रह इंच का निशान लगाने के बाद यहाँ आगे से रखेंगे दो इंची, ठीक है। अब यहाँ पे आर्मोल हमें नापना है, तो आर्मोल हमारा कितना है साढ़े नौ, तो हम पहले इसको डोला का निशान यहाँ पे लगाएंगे, जो हमारा यहाँ पंद्रह इंच डोला है। अब यहाँ से घुमाते हुए जाएंगे साढ़े नौ पे, यहाँ पे जिस तरह से मैं नाप रहा हूँ आपको भी सेम इसी प्रोसेस से आपको नापना है, तभी आपको जो बाजू अच्छी तरह से कटिंग हो पाएगा और लग पाएगा। यहाँ पे मोरी ग्यारह इंची है, ये देखिए। अब यहाँ पे तो दोनों काम मेरा हो चुका। अब इसको मैं राउंडिंग करके कटिंग कर लेंगे। जो कपड़ा हमारा बचेगा आर्मोल के साइड नीचे पे यहाँ पे हम लगाएंगे जोड़, तो आपको भी इसी तरीके से कटिंग कर लेना है, क्योंकि बाजू नहीं निकलता तो आर्मोल के नीचे जो है थोड़ा बहुत जोड़ जो है लगाना पड़ता है, तो वो आप भी लगा लीजिएगा, ठीक है। तो ये मेरा मेन मकसद था जो मेरे को बताना था आपको कि astar wala suit तो कटिंग तो सब कर लेते हैं, लेकिन करना कैसे है। पहले अस्तर को काटना है या, या पीस अस्तर दोनों साथ काटना है, या फिर आ, मतलब किस तरीके से आप लोग कटिंग करते हैं, आप जरूर हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा। सबसे पहले जिस तरीका मैंने बताया है आपको अस्तर को जो है पहले कटिंग कर लेना है, उसके बाद आपको अपने कपड़े को प्रेस करना है और तार को अच्छी तरीके से लगाना है, ठीक है। अगर अभी यहाँ तक वीडियो पसंद आती है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन कर सकते हैं और प्यारा से कमेंट हमारे कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ध्यान रखिएगा और लेटेस्ट वीडियो हमारे आएगी जब तक जब आप बेल आइकन ऑन करके रखेंगे तभी हमारा जो लेटेस्ट वीडियो आएगा वो आपको मिल पाएगा। चलिए बाय।